सब्सक्राइब कीजिए नीचे दिये गए रैड बटन से और बाद में बैल आइकन दबाए हमारी लैटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप से आवेधन पत्र मगाय जा रहे हैं बारवी पास कैंडिडेट इस भर्ती के लिए आवेधन कर सकते हैं इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि इस भर्ती पर आवेधन करने के लिए क्या आपका eligibility criteria होना चाहिए कैसे आप इस भर्ती के official notice की PDF डाउनलोड कर सकते हो कैसे apply कर सकते हो और कब से कब तक apply कर सकते हो इन सब चीजों की पूरी जानकारी के लिए बने रहे हैं इस वीडियो में अंतितक हमारे साथ इस वीडियो को अंतितक देखने पर ही आपके सभी स्वाल और ड pharmacist, A&M की post के लिए यहाँ पर 3300 vacancies है और pharmacist की post के लिए 448 vacancies है तो total इस परकार से यहाँ पर 3748 vacancies है जिनके लिए आप से आवेदन पत्र मगाई जा रहे हैं qualification की अगर बात की जाए तो candidate का कम से कम 12 class पास होना जरूरी है पलस उनके पास A&M का डिप्लोमा या फिर pharmacy के अंदर डिप्लोमा होना आवशक है इस भरती में participate करने के लिए आयू सीमा यहाँ पर आपकी minimum 18 साल और maximum 45 साल लखी गई है से लिए आपको 39,500 परती महा के रूप में इन पोस्ट के लिए परवाइड करा दी जाएगी फीस आपको इस भरती पर जमा नहीं करानी है बिलकुल फिरी आप आवेदन कर सकते हो selection यहाँ पर आपका return test और interview के आधार पर किया जाएगा online आप इस भरती के लिए आवेदन कर सकते हो website है up-health.in dates के अगर इस भरती की बात की जाए तो इस भरती की सभी dates जल्दी गोसित कर दी जाएगी अब हम आपको इस भरती की official news दिखा दे जिहां दोस्तों स्वास्थे महकमे में 3,748 पदों पर बड़तिया जल्दी होने जा रही है परदेश सरकार इस पतालों में फार्मेशिस्ट और अन्म की कमी को पूरा करने के लिए जल्दी ही इन पदों पर बड़ती बड़े पैमाने पर शुरू करने जा रही है इसमें फार्मेसिस्ट के 448 और NM के 3300 पद है जल्द मांगे जाएंगे इन पदों पर आवेदन स्वास्ते विबाग एक माह के अंदर uphealth.up.nic.in पर पदों के लिए आवेदन मांगेगा फार्मेसिस्ट पद पर आवेदन के लिए अभ्यत्रिक का फार्मेसि में डिपलोमा धारक होना आवश्यक है वही पर NM के लिए इंटरमीडियर परिक्सा विज्ञान विशे के साथ उत्तीन होने की अरहता रखी गई है NM की नोगरी एक साल की ट्रेनिंग के बाद सुरू होगी मोजूदा समय में फार्मेसिस्ट के करीब 1200 पद रिक्त चल रही है फार्मेसिस्टों की कमी होने के कारण दवा वितरन में भी काफी दिक्कते आ रही है जिहां दोस्तों ये थी सुआस्ते विभाग की इस भरति की पूरी जानकारी इसके बाद भी दोस्तों गर आपको इस भरति के बारे में और जदा जानकारी चाहिए तो आपको हमारी वेबसाइट के स्पेज का लिंक निचे डिस्किप्शन 곳 में प्लस फर्स्ट कमेंट बोक्स में मिल जाएगा जहां पर जाकर आप डिरेक्टली इस बर्ति के ओफिशल एडवर्टाइजमेंट की PDF को ओपन करके पूरी डिटेल आप उसमें से रीट कर सकते हो प्लस यहीं पर आपको apply online का link भी provide करा गया है जिसके माध्यम से आप simplest भर्ति के लिए online आविदन कर सकते हो आज की वीडियो में बस इतना ही आई होपे वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आई हो तो इसे like और share करना मत भूनना साथी साथ दोस्तों गर अब भी आपके मन में इस भर्ति से later कोई question या query है तो आप हमें comment के जरी पूछ सकते हैं और अज में दोस्तों हमारा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूनना क्यूंकि हम daily basis पे आपके लिए ऐसी ही big government jobs के update अपनी चैनल पर upload करते हैं